अंसर सिट कर दिया जाता था जिसको जितना माश होता था नम्री करके शुनाया जाता था इस तरह से गुरूब डिसकस्न करने से हैल्प होता था और होती है क्या कि अब तो अब तो अब तो आप तो अब लोग करते थे जो याद करने का वह मिलता था वह भी याद करते थे इस तरह से करते थे अब तो अब तो अब तो अम लोगों का टेलिग्राम आप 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 लोगों का भी मतलब मोटिवेशन बहुत ही काम अच्छा आता है जो भी होते हैं आप भी मतलब बताते हैं तो चैसे त्यारी करना चाहिए उस सब को देख देख के मतलब एक दूसरे स्टुडेंट से मेरा दीवी में अंतीम रोप से पैनल में जब नाम आया था तो कि डिवी के लिए बुलाए गया था डिवी के लिए हम लोग को कॉलकत्ता हबरा में ही बुलाए गया था तो वहां पर मेरा मतलब सब डेख को में यहां बनवाकर ले गए डेख के समय क्रोना पेंडेमिक चल रहा था उसमें हमको बहुत ज्यादा तकलिफ जहनना पड़ा हो जो मेरे बैच में मतलब जोनिंग करने के लिए गए थे सब एस्टूजन को बहुत ज़्यादा मेलग करना पड़ा था हम लोगों को तब जो होता है कि मतलब अधिकारी लोग जो है एक दिन में तो बनता नहीं है जैसे आप कास्टिफिकर बनाते हैं एनेक्चर बनाते हैं उस हमें बहुत ज़्यदा में नहीं जांगे और आपकें जहां तक होगा अपना से कभी नहीं चाहेंगे टाइम भी देते हैं, आपको एक बार नहीं होता है, तो दोबारा गएगा जाईए, इसको ठीक करवाएक लाइए, दोबारा नहीं, तीन बारी चार बारी मौका मिलता है, लास्ट लास्ट में आपको फोन करके भी बुलाएगा, इतना मेनद करने के बार, यहीं तो इंट्रेस लाँ बचा हुआ है, आप लोग NDPC के CBD 2 भी बचा हुआ है, और कहते हैं, किसी भी काम को स्टार्ट करना को काम करना नहीं कहते हैं, काम को करते रहना को काम करना नहीं कहते हैं, काम को खत्म करना को काम करना कहते हैं, तो जब तक आपका सेलेक्शन नहीं हो जाता है, तब त प्राइस है मात्र 3,600 रुपिया उसमें भी आप हमारा कुपन कोट इस्तमाल कर लेते हैं उमंग स्टडी तो आपको 360 रुपिया का आप एक क्वालिटी स्टडी कर सकते हैं और केवल ऐसा नहीं कि प्लस सब्सक्रिप्सन में भी आप स्टडी कर सकते हैं अप लोग अनकेडमी को अभी तेक एक्स्प्रियेंस नहीं किया है तो आप लोग आने केडमी लर्णिंग आप को प्ले इस्टोर से डाउनलोड करके यह सब्सक्राइब कर लिए हैं हम लोगों ने सीवीटी वन का फेस वन से लेकर के फेस सेवन तक का सीधा एक्जाम सेंटर के बहार से लाइब कवरिज किया था तो बहुत सारे से स्टूडेंट से जिनको आने कैडमी से बहुत ज्यादा बेनफीट हुआ आपके सामने एक सकता है तो आपका भी पेपर अच्छा हो सकता फ्रेंट तेरा आप लोग परचेस करने वाले हैं तो बीना कोई देरी कीवे परचेस कीजिए ओके फ्रेंट तब तक के लिए जय हिन जय भारत